अस्सलाम एवरीवन, उम्मीद है कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। सबसे पहले wishing you all a very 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 happy Eid Mubarak. Sir मानता हूँ ईद है, हम एंजॉय भी कर रहे होंगे, पार्टी भी करेंगे, बिल्कुल करें, सही है, बारबेक्यू खाएँ और बहुत सारे लोगों के साथ मिलें, घूमने जाएँ, रिश्तेदारों से मिलें, बट सर कुछ टाइम अपनी स्टडीज़ के लिए भी स्पेयर करें। आप जिस प्रोफेशन को चूज़ करके आए हुए हैं दैट इज़ नॉट ईजी, तो आपने ऑल टुगेदर अपनी मेहनत को जारी और सारी रखना है। सही है जी। बिस्मिल्लाह करते हैं आज के लेक्चर की। सर अब हम वो एरिया को शुरू कर लेते हैं जिसमें हम नॉन मॉनेटरी आइटम्स की बात करेंगे। इससे पहले मैंने आपको शेयर्स में इन्वेस्ट करना सिखाया था, that was also a non monetary item, but इस चीज़ को अब हम INVESTMENT PROPERTY के ज़ुमरे में भी ले लेते हैं, हो सकता है वो उसके साथ पूछ ले। अब एक कॉम्प्रिहेंसिव सवाल बनाया है जिसमें मैंने ऑल टुगेदर बहुत सारी चीज़ें कवर करने की कोशिश की है। जी देख लेते हैं कि वो कहना क्या चाहता है इस सवाल में, मतलब मैं क्या कहना चाहता हूँ इस सवाल में। कंपनी ने एक्वायर की है building at a price of ten thousand dollars on January 1 2020। अब तक तो बिल्डिंग खरीदी, लग रहा है पीपी, आगे देखते हैं। Company's intention is to keep this building for rental purposes. अच्छा, आपको ये बात तो पता होगी ना कि जब भी हमारी वेकेटेड प्रॉपर्टी क्यों ना हो, वो INVESTMENT PROPERTY के जुमरे में ही आती है, तो भले ही कभी भी किसी भी वक्त मैंने उसको रेंट पे दिया हो, क्लियर है बात। तो अगर मेरी इंटेंशन उसको रेंट पे देना है, वो खाली भी पड़ी हुई है, that will be called INVESTMENT PROPERTY। अब सवाल ये आता है कि सर क्या इस INVESTMENT PROPERTY को मैंने कॉस्ट पे रखा हुआ है या फेयर वैल्यू पे रखा हुआ है? देखो, अगर मैंने कॉस्ट पे रखा हुआ है ना, तो जिस दिन मैंने उसको खरीद लिया और डॉलर्स के अगेंस्ट में पैसे दिए, वो वैल्यू लॉक हो जाएगी, क्योंकि उसकी फेयर वैल्यू आसमानों को भी छू जाए, मुझे उससे कोई गर्ज नहीं है। पहले बताओ ये बात क्लियर है? तो अगर मैं कहता हूँ कि मैंने किसी बाहर मुल्क में एक INVESTMENT PROPERTY खरीदी है, सही है जी, और खरीद के वंस फॉर ऑल उसकी पेमेंट कर दी और मैंने कॉस्ट पे कैरी करना, तो मैं बोलूँगा वो मेरी वैल्यू लॉक हो जाएगी, क्योंकि उसकी डॉलर वैल्यू में इजाफा भी हो जाएगा, फेयर वैल्यू ऊपर भी चली जाएगी। अगर मैं फेयर वैल्यू मेजर कर रहा हूँ बाहर की टर्म्स में, यानी बाहर अगर प्रॉपर्टी है तो उसकी फेयर वैल्यू भी बाहर के हिसाब से होगी। तो कहना ये चाहता हूँ कि अगर तुम लोगों ने उसको फेयर वैल्यू पे रखा हुआ है तो बात समझ आती है, उसकी डॉलर वैल्यू में चेंज आएगा, डॉलर वैल्यू में चेंज आएगा तब IAS 21 की इन्वॉल्वमेंट होगी। पर अगर आपने उसको कॉस्ट पे रखा हुआ है तो IAS 21 की इन्वॉल्वमेंट सिर्फ वन टाइम होगी, और वो कब होगा? जब आप उसको एक्वायर कर रहे होगे। खैर इस वाले केस के अंदर मैंने किया क्या है, कंपनी की पॉलिसी है कि वो INVESTMENT PROPERTY को किस पे रखती है, फेयर वैल्यू पे। तो हमें ऑल टुगेदर उसको देखना है, मेजर करना है, तमीज़ से लेके चलना है। आगे मैंने आपको यहाँ पे डिटेल्स दी हुई हैं fair value and exchange rates की, वो ये रही जनवरी 31 मार्च, 30 जून, 31 दिसंबर, ये फेयर वैल्यू की डिटेल्स हैं और ये सर एक्सचेंज रेट्स हैं। लाजमी नहीं है कि हर एक्सचेंज रेट को यूज़ करना है, मैंने आपको बताया हुआ है कि ट्रांजैक्शन डेट पे यूज़ होता है एक्सचेंज रेट और रिपोर्टिंग डेट पे यूज़ होता है, दैट्स इट। आपको अगेन एंड अगेन उसको मार्क टू मार्केट करने की नीड नहीं है, अनलेस के एग्जामिनर कह दे कि इस इस डेट की एंट्री बना के दो।
बात क्लियर है? आगे रेंटल एग्री हुआ है सर बारह सौ डॉलर पर ईयर, बारह सौ डॉलर पर ईयर का रेंटल एग्री हुआ है। अच्छा, अब रिक्वायरमेंट में मैंने लिखा ही है कि आप जर्नल एंट्रीज बना के दें अज्यूमिंग टू इंडिपेंडेंट केसेस। पहला, जो रेंटल है वो एडवांस में रिसीव हो गया और रेंटल है वो एरियर में रिसीव होगा। तो मैं दोनों केसेस को कैसे केटर करना है मैं आपको बड़ा स्मूथली और सुकून से लेके चलता हूँ ताकि ये बात आपको समझ आ जाए। सर सबसे पहले आप ये बता दें भाई INVESTMENT PROPERTY की अकाउंटिंग, सही है जी। मैंने कहा sir accounting for INVESTMENT PROPERTY, पहले इसको डील कर लेते हैं सर। मैंने कहा सर अगर मैं INVESTMENT PROPERTY की अकाउंटिंग करने लगा हूँ तो मैं यहाँ पर ज़रा वही अपने डेबिट क्रेडिट का परफॉर्मा बना लूँ जो मैं यूजुअली बनाता हूँ। ये क्रेडिट हो गया, ये पर्टिकुलर्स हो गया सर, सही जी, और यहाँ आ गई डेट। अच्छा भाई अगर डेट कहूँ तो सर सबसे पहले मैंने जो एंट्री बनानी है वो जनवरी वन दो हज़ार बीस की बनानी है, और यहाँ पे मैं जैसे ही कॉमा डालूँगा ये अपने फॉर्मेट पे आ जाएगा जो कि आ चुका है अब। खैर सर मैंने यहाँ पर, मैंने यहाँ पर INVESTMENT PROPERTY को डेबिट किया और कैश को कर लिया क्रेडिट। अच्छा भाई अब INVESTMENT PROPERTY को डेबिट किया, कैश को किया क्रेडिट, अज्यूमिंग कि मैंने then and there सारी पेमेंट इमीडिएटली की है, तो दस हज़ार डॉलर की प्रॉपर्टी है और एक्सचेंज रेट कितना चल रहा है सर? एक्सचेंज रेट चल रहा है दो सौ बीस, तो मैंने कहा कि सर ये आ गई टू पॉइंट टू मिलियन की वैल्यू। सर ये कहलाएगी cost of INVESTMENT PROPERTY। तो मैं ऊपर कर लेता हूँ क्योंकि यहाँ पे मैं आ रहा हूँ। कॉस्ट ऑफ INVESTMENT PROPERTY। अच्छा भाई कॉस्ट ऑफ INVESTMENT PROPERTY इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ये उस दिन की कॉस्ट है जब मैंने इसको परचेज किया। मैं आपसे अगर एक बात पूछूँ, आपसे अगर एक बात पूछूँ बच्चों कि अगर मैंने ये कॉस्ट ऑफ INVESTMENT PROPERTY लगाई है और ये कॉस्ट मॉडल पे ही कैरी होती क्योंकि मुझे अलाउड है, तो क्या आप इस बात को मान सकते हैं कि सर इसके बाद इसमें कोई चेंज नहीं आता, सिर्फ ये डेप्रिशिएट होती, सिर्फ ये क्या होती, डेप्रिशिएट होती, that's it. क्योंकि मैं कहता मैंने इसको फेयर वैल्यू पर रखना ही नहीं तो डॉलर की वैल्यू का चेंज क्या करूँगा मैं, तो एक्सचेंज रेट भी इन्वॉल्व नहीं होगा। बात क्लियर है सर? यहाँ पे केस उल्टा है। अच्छा अब अगर मैं कहूँ कि यहाँ से आगे तक कोई भी केस नहीं है, पर अगर मैं पहला केस लेके चलूँ rental is received in advance, तो सर अगर रेंटल एडवांस में रिसीव हो गया है तो इसी दिन पे अगर मैंने उसको रेंट आउट किया है तो मैंने किया होगा कैश डेबिट, सही है, और मैंने यहाँ पे अनअर्नड रेंटल क्रेडिट कितने से सर? बारह सौ डॉलर है सालाना, और उसने पूरे पैसे दे दिए। तो ज़ाहिर सी बात है जब मैं रिसीव करके आऊँगा तो इस दिन पे मैंने रिसीव कर लिए होंगे। सर ये बात मानते हैं ना आप, ये बात मानते हैं ना, कैश आ चुका है। और ये जो है ये अनअर्नड रेंटल, ये अनअर्नड रेंटल ये कोई मॉनेटरी आइटम नहीं है, ये पैसे आ गए, दैट्स इट. अब आपने सिंपली क्या करना है, अब आपने सिंपली क्या करना है कि इसी रेंटल की एंट्री करनी है। ये इकतीस कर लो, ये बारह कर लो। आपने क्या करना है सर, अनअर्नड रेंटल हो जाएगा डेबिट, सही है, और ये हो जाएगा rental income credit without any further modification. क्यों सर एक्सचेंज रेट कहाँ गया भाई? आपको पहले ही पैसे मिल गए थे ना, पहले ही पैसे मिल गए थे, तो कोई पंचायत वाली बात ही नहीं है, कोई पंचायत वाली बात ही नहीं है। तो आपने सिंपली क्या किया, इसी से इनकम बुक कर ली, क्योंकि भाई आपने कहा पैसे तो आ चुके थे ना। अब अब लेट से, अब लेट से अगर आपको वो कहता कि आपको जुलाई में पैसे मिले पूरे साल के, तो आप इसी अमाउंट में से सिर्फ छः महीने इनकम में लेके आते, बाकी छः महीने अनअर्नड में रहता, बट तब भी एक्सचेंज रेट की इन्वॉल्वमेंट नहीं होती। फिर रिपीट कर रहा हूँ, तब भी एक्सचेंज रेट की इन्वॉल्वमेंट नहीं होती क्योंकि पैसे आ चुके थे। इट्स जस्ट दैट कि आपने उसको किस में कन्वर्ट करना है, इनकम में, दैट्स इट, कहानी खत्म। बात क्लियर है? अच्छा, तो ये तो हो गया सर। मैं अगर कहूँ केस वन कि एडवांस में रिसीव हुआ था, ये बात क्लियर है सर। व्हाट इफ अगर मैं कहूँ, मैं केस टू कहूँ, तो मैं ज़रा इसको यहाँ पर ले आऊँ और मैं यहाँ पर एक और ऐसी परफॉर्मा बना देता हूँ for the sake of understanding. अगर मैं कहता केस टू होता तो जनवरी वन पे, जनवरी वन पे कोई एंट्री नहीं बनती। मैं यहाँ पे बना देता हूँ केस टू में no entry because nothing received. Simple सी बात है, कुछ रिसीव नहीं होता तो कुछ भी मैं एंट्री नहीं बनाता। ये केस होता टू वाला, सही जी, केस टू होता जो मैं कह रहा हूँ, क्योंकि ऑल टुगेदर एक साथ लेके चल रहे हैं मैं इसको। अच्छा क्या केस टू के अंदर मैं आपको अगर बताऊँ सर, अब आपने ओवर द पीरियड इनकम तो बुक करनी थी ना भाई। लेट से इस केस में तो वो जनवरी में बंदा आया था, जनवरी में, तो जनवरी से लेकर दिसंबर तक उसने जो बेनिफिट्स उठाए वो भी डॉलर की फॉर्म में उठाए। यानी लेट से एक दिन का आपने जो भी डॉलर बनता है, लेट से अगर मैं कहूँ कि बारह सौ डॉलर्स हैं और बारह सौ को अगर मैं तीन सौ साठ से डिवाइड करूँ तो लेट से कि अगर मैं ये कहूँ कि three point three three dollar आपने एक दिन के कमाए, three point three three dollar आपने एक दिन के कमाए, एक महीना हो गया, सही है जी, तो आप इसको तीस से मल्टीप्लाई कर लें, तो आपने सौ डॉलर, सौ डॉलर कितने कमाए सर? सौ डॉलर एक महीने में कमाए, क्योंकि बारह महीने है ना, तो बारह सौ को डिवाइड कर दो बारह से तो एक महीने की इनकम आ गई हंड्रेड डॉलर्स पर। मेरा आपसे कहना यह है क्या हर दिन के डॉलर के लिए प्लीज़ सुनिएगा, ये बड़ी अहम बात कह रहा हूँ, ये आपने इंटरेस्ट में भी किया हुआ है मेरे साथ। जैसे इंटरेस्ट इनकम भी आप या इंटरेस्ट एक्सपेंस भी आप हर महीने के हिसाब से लेके चल रहे होते हो तो यहाँ पर भी जो आप रेंटल इनकम कमा रहे हो वो भी तो हर दिन कमा रहे हो ना। तो उसके लिए क्या ये प्रैक्टिकेबल है आपके लिए कि आप हर दिन का एक्सचेंज रेट उठा के मल्टीप्लाई करके इनकम रिकॉर्ड करो? नहीं सर। इसके लिए मैं क्या यूज़ करूँगा सर? एवरेज रेट। तो मैं यहाँ पे रेंट रिसीवेबल डेबिट करूँगा और रेंटल इनकम क्रेडिट करूँगा और सर मैं यहाँ पर बारह सौ डॉलर मैंने कहा, पर ये मैंने एवरेज लिया। देखो एवरेज फॉर द ईयर दो हज़ार बीस, यानी ये पूरे साल का एवरेज होगा। सही है, कैसे निकला होगा अगेन बता देता हूँ। स्टेट बैंक की वेबसाइट पे आप गए होंगे, आपने रेट लिस्ट डाउनलोड की होगी और वो पहली जनवरी से लेके इकतीस दिसंबर की होगी, आपने उसका एवरेज निकाल लिया होगा फार्मूला लगा के, और वो एवरेज ये आ रही है पूरे साल का एवरेज है। यानी सर मैं एक दिन का रेंट उठाऊँ उसको रेट से मल्टीप्लाई करूँ, दूसरे रेट दूसरे दिन का रेंट उठाऊँ उसको रेट से मल्टीप्लाई करूँ, तीसरे दिन का रेंटल उठाऊँ उसको मैं एक्सचेंज रेट से मल्टीप्लाई करूँ, sir this will be very hectic. तो आप क्या यूज़ करेंगे sir? Average rate when it is impracticable to do so. तो आप पूरे साल का एवरेज ले लेंगे जो पूरे साल का रिप्रेजेंटेटिव है। तो मैंने क्या किया सर, एवरेज पे रेंटल इनकम बुक की। सर यार ये बात नहीं समझ आ रही है, पहले रेंटल इनकम आप कह रहे हैं ये है, इस वाले में कह रहे हैं आप ये, भाई इस वाले में रेंटल इनकम इसलिए क्योंकि पैसे मिल गए थे ना, पैसे मिल गए थे पी के आर टर्म्स में, तो फिर यही होगा ना कि भाई पी के आर टर्म्स में मैंने उसको अनर्न रखा था, ओवर द पीरियड इनकम बना दिया क्योंकि पैसे एडवांस में मिल गए थे। यहाँ पे पैसे नहीं मिले तो जो भी जो भी ओवर द पीरियड मैंने डॉलर में इनकम कमाई होगी उसको एवरेज पे इनकम में रिकॉर्ड कर लिया जो कि पूरे साल का रिप्रेजेंटेटिव है। अब सर इसी केस टू के अंदर आपको एक और एंट्री बनानी होगी, इसी केस टू के अंदर इसी दिन पे आपको एक एंट्री बनानी होगी, कैश डेबिट और रेंट रिसीवेबल क्रेडिट। अच्छा cash debit rent receivable credit का मतलब यह है कि सर आप बारह सौ डॉलर लेके आएंगे स्पॉट रेट पे, देख लीजिएगा टू सिक्सटी सेवन है तो आपने इनकम तो टू थर्टी नाइन से बुक की है, भाई two three nine is representative of whole year, क्योंकि आपको कुछ नहीं मिले तो आप डॉलर कमाते तो जा रहे थे बट उसकी इनकम एवरेज पे आ जाती। तो इससे पहले वाली केस में हमने एवरेज क्यों नहीं किया भाई, नीड ही नहीं है, पहले दिन पे पैसे आ गए थे, कन्वर्ट इसको करूँ, पहले दिन पे कर लिया था ना कन्वर्ट, तो दोनों में ये फ़र्क है। तो खैर मैं इसके हिसाब से पैसे ले आया, कैश आ गया, देखें इतना बारह सौ dollar into two sixty seven, मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ आपकी तसल्ली के लिए sir, twelve hundred dollars into two six seven, सही है जी, ये मेरे पास आ गया कैश, ये कर लेता हूँ यहाँ पर, सही है जी। अच्छा भाई इसके बाद मैंने कहा सर रेंट रिसीवेबल जो हमारा है वो ख़त्म हो जाएगा उतने से जितने से वो क्रिएट हुआ था। अच्छा सर देखें मेरा रेंट रिसीवेबल था कम, मुझे पैसे मिले ज़्यादा, बाकी क्या है Foreign exchange gain sir कहाँ जाएगा? पीएनएल में। सर पीएनएल में क्यों? क्योंकि receivable is your monetary item, receivable is your monetary item. तो सर मैंने कहा मैं फॉरेन एक्सचेंज गेन को पीएनएल में ले गया और ये टेक्निकली डिफरेंस है 267 से कंपेयर करूं अगर मैं इस एवरेज से 239.25, यानी आप ये कहें कि आपने रिसीवेबल बुक किया था 239.25 से जो कि इनकम थी, आपको रिसीव हुए 267, तो बाकी क्या है सर? एक्सचेंज गेन है। बात क्लियर है? तो सर अगर हम रिकॉल करें तो पहले वाले केस के अंदर रेंट से रिलेटेड, रेंटल से रिलेटेड कोई एक्सचेंज गेन या लॉस नहीं आया। क्यों? क्योंकि पहले दिन पे ही पैसे आ गए थे। इट्स ऑल अबाउट दैट कि मुझे सिर्फ उसको किस में कन्वर्ट करना था, इनकम में। दैट्स इट. मैंने अनअर्न्ड बुक किया इनकम में। पर दूसरे केस के अंदर all we can say, all we can say कि सर दूसरे केस के अंदर हमने कुछ रिसीव ही नहीं किया, तो मैंने कहा हर दिन के हिसाब से जो जो कमाया मैंने उसको एवरेज आउट करके एक इनकम रिकॉर्ड की और फिर पैसे लेकर आ गया, तो उसमें मेरा एक्सचेंज गेन या लॉस आ गया। बात क्लियर है सर? ये हमने अभी अकाउंटिंग की किसकी? रेंटल की, केस वन की और केस टू दोनों की। बात क्लियर है? दोनों इंडिपेंडेंट केसेस हैं, पहला भी बता दिया, दूसरा भी बता दिया। अब आई होप आपको इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होगी। अब सर आ जाए बात कर लेते हैं INVESTMENT PROPERTY की। सर मैं इसको यहाँ भी रीवैल्यू नहीं करूँगा, यहाँ भी नहीं करूँगा, यहाँ भी नहीं करूँगा, पर before we revalue INVESTMENT PROPERTY में एक और चीज़ बताना चाहता हूँ। लेट्स से अगर ये बंदा जुलाई में आता तो एरियर में आपको रेंटल कब रिसीव होता? अगले जून में। भाई अगर बंदा आता रेंटल पे रहने के लिए पहली जुलाई को, तो पूरे साल का वो रेंटल कब देता आपको? यानी पूरे साल का वो रेंटल आपको देता 30 जून 2021 में। तो आपने इस साल 6 महीने की इनकम बुक करनी होती है ना, तो आप 6 महीने का एवरेज लेते, 6 महीने का एवरेज लेते। तो 6 महीने का एवरेज लेते मतलब भाई 6 महीने के एवरेज का मतलब यह है, सुकून से समझिएगा, 6 महीने के एवरेज का मतलब यह है कि आपको अगर पूरे साल का भी एवरेज दिया हुआ होता ना सवाल में, आप नहीं लेते, आप लेते जुलाई से लेकर दिसंबर तक का एवरेज 6 महीने का रिप्रेजेंटेटिव, क्योंकि पूरे साल का रिप्रेजेंटेटिव आपके लिए काम का नहीं है। तो इसमें क्यों लिया सर? इसमें ये जो रेंटल या लीज शुरू हुई है कब हुई है? क्योंकि वो सामने वाला बंदा तो आपका टेनेंट है ना, ये तो टेनेंसी एग्रीमेंट है। तो being it your INVESTMENT PROPERTY आपने जनवरी 1 से ही कमाना शुरू किया था। फिर रिपीट कर रहा हूँ, अगर जुलाई में वो बंदा आता तो फिर रिपीट कर रहा हूँ, जुलाई से लेकर दिसंबर तक का एवरेज आप लेते 6 महीने का, 6 मंथली, जनवरी से भी जून का नहीं, जुलाई से दिसंबर वाला। तो रेलेवेंट रेट पिक करना is the key element in this. और सर व्हाट इफ एडवांस मिल जाता जुलाई में, तो जो पैसे मिलते उसमें से सिर्फ 6 महीने, उसमें से जैसे जब मैंने अनअर्न बुक किया ना, तो इस बार तो पूरा मैं इनकम में ले गया, पर उस केस में मैं सिर्फ 6 महीने इनकम में लेके जाता। मैंने आपको हर प्रोज एंड कॉन बता दिया इसके कि भाई ये होगा तो ये करना, ये होगा तो ये करना। क्लियर है? आगे फिर मैंने कहा सर आए जी वैल्यूएशन ऑफ INVESTMENT PROPERTY। अच्छा भाई मुझे एक बात बताएं, ओल्ड वैल्यू एट एक्विजिशन, यहाँ पे सर हम डॉलर लिख लेते हैं ताकि आपको याद रहे। तो मैंने कहा ओल्ड वैल्यू एट एक्विजिशन कितनी है जानी सर? दस हज़ार, सही है। Reporting date value, sir reporting date value आ रही है हमारी, सर हम सवाल से देख लेते हैं, बाईस हज़ार। क्या ये मानते हो सर आपके ये आ गया फेयर वैल्यू गेन, क्योंकि बैठे बिठाए मेरी प्रॉपर्टी इतने से इतने पे आ गई, ऐसा ही है। पर अगर मैं आपसे बात करूं कि सर रेट की बात हो रही है, रेट की, तो आपने इनिशियली इसको रखा हुआ था किस पे, दो सौ बीस पे, सही है जी। आपने कहा सर आपकी P K R value this into this थी, सही है, अंडरस्टैंडेबल बात है, अंडरस्टूड बात है, ये इतने पे थी पी के आर पे, ऐसा ही है। अच्छा भाई, पर अगर मैं आपसे ये बात पूछूं, अगर मैं आपसे ये बात पूछूं बच्चों, अगर मैं आपसे ये बात पूछूं, इसको हम ज़रा ये नीचे ले आते हैं ना ताकि आप और अच्छे से समझें इसको। मैं कहा सर अगर मैं आपसे ये बात समझूं कि सर क्या ये मानते हो कि ये जो बारह हज़ार डॉलर का गेन है ये रिपोर्टिंग डेट पे इमीडिएटली आ गया, तो मैं इसको टू सिक्स सेवन पे लेके आ जाऊँ, ऐसा है? यानी आपने कहा दस में अगर बारह ऐड कर दूं तो ये आ गया, पर सर स्टिल अभी आप बारह हज़ार डॉलर का जो फेयर वैल्यू गेन है पहले तो इसको रिकॉर्ड कर लें विदाउट एनी फर्दर डिस्कशन। पहले तो ये आ जाए यहाँ पर। मैंने कहा सर यहाँ पर INVESTMENT PROPERTY डेबिट और fair value gain into P N L credit, कितने से सर? इतने से। अच्छा, इसका फेयर वैल्यू गेन कहाँ गया है? पी एन एल के अंदर। तो आप मुझे एक बात बताएं, आपने जो ये प्रॉपर्टी खरीदी थी वो दस की खरीदी थी, क्या ये जो जेब से लगाए गए पैसे थे क्या इसकी वैल्यू में इजाफा हुआ? सर डॉलर में इजाफा हुआ वो रिकॉर्ड कर लिया, पर इसके एक्सचेंज रेट का जो इजाफा है, इसके एक्सचेंज रेट का जो इजाफा है, इसको मैं कहूँगा फॉरेन एक्सचेंज गेन, वो आप, वो आप सर इस दस हज़ार डॉलर पे अभी रिकॉर्ड नहीं किया ना आपने, क्योंकि देखें अगर मैं यहाँ पे देखूँ मेरी प्रॉपर्टी कुल मिला के कितने पे होनी चाहिए, सर मेरी प्रॉपर्टी कुल मिला के इतने पे होनी चाहिए। पर सर अगर मैं इन दोनों को सम करता हूँ, अगर मैं इन दोनों को सम करता हूँ तो मेरी वैल्यू देखिए ये आ रही है, तो इसमें क्या बुक होना बाकी है? क्योंकि देखें बारह हज़ार डॉलर तो आप टू सिक्सटी सेवन पे रिकॉर्ड करके बैठे नहीं, तो फेयर वैल्यू गेन है, पर आपका जो एक्सचेंज गेन है जो बैठे बैठा है एक्सचेंज की वजह से फ़ायदा हो गया, डॉलर के ऊपर जाने की वजह से फ़ायदा हो गया, वो भी तो रिकॉर्ड करो। बात समझ आ रही है सर? ये two sixty seven is not, is not, फिर रिपीट कर रहा हूँ, is not your exchange gain. Exchange gain वो है जो जेब से पैसे लगाए थे, उसमें अगर कोई इजाफा हो गया ड्यू टू डॉलर के चेंज की वजह से तो वो एक्सचेंज गेन है। तो क्या मैं कह सकता हूँ कि फॉरेन एक्सचेंज गेन अगर मैं यहाँ पर, अगर मैं यहाँ पर रिकॉर्ड कर लूँ, वो कैसे रिकॉर्ड करूँगा सर? मैं कहूँगा दस हज़ार डॉलर सही है इंटू अच्छा 220 से और 267 का फ़र्क कितना है? सर 220 से 267 का फ़र्क है आपका 47 का, ऐसा ही है? तो सर अगर मैं आपसे ये बात कहूँ कि मैं दस हज़ार डॉलर को तो ये जी 47 से मल्टीप्लाई करूँ तो इन दोनों को सम कर दूँ तो सर क्या ये मेरी अमाउंट इक्वलेंट बनती है इसके? सर डेफिनेटली बनती है। आप चेक कर सकते हैं यहाँ पर। मैं अगर इन दोनों को सम कर दूँ यहाँ पर for the sake of understanding कर रहा हूँ साइड में ऑब्वियसली ये मैच है, ये आ गया। बात समझ आई? तो सर आपने इसके अंदर दो इम्पैक्ट्स लेके आने थे, मैंने एक पहले भी हमने किया हुआ ये शेयर्स की फॉर्म में भी, यहाँ पे भी हम एक रिकैप कर रहे हैं उसका। सर ये मैं अब यहाँ पे एक एंट्री बनाऊँगा, INVESTMENT PROPERTY डेबिट और sir foreign exchange gain in PNL credit. Sir PNL क्यों? भाई आपको तो सिखाया मैंने, नॉन मॉनेटरी आइटम्स का एक्सचेंज गेन या लॉस वहाँ जाएगा जहाँ पर नॉन मॉनेटरी, प्लीज़ सुनिएगा, नॉन मॉनेटरी एसेट्स का एक्सचेंज गेन या लॉस कहाँ जाएगा? जहाँ पे नॉन मॉनेटरी एसेट्स का फेयर वैल्यू गेन जाता है। तो यहाँ पे इसका फेयर वैल्यू गेन कहाँ जा रहा है? पीएनएल में। तो इसका फॉरेन एक्सचेंज भी कहाँ जाएगा? पीएनएल में। मैचिंग, बात क्लियर है? तो सर मैं यहाँ पर इसको ज़रा सही लिंक लगा दूँ तो मेरी INVESTMENT PROPERTY उड़ के ऑल टुगेदर 5874000 पे आ जाएगी। कोई मसला जानी? सर इस कॉन्सेप्ट को यहाँ कंक्लूड करते हैं। आई होप आपको ये बात समझ आ गई होगी। This is all about INVESTMENT PROPERTY carried at fair value in foreign currency. जज़ाकल्लाह।